तो नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों अगर आप भी jio phone में दोस्तों Call Forwarding का ऑप्शन दोस्तों ऑन करना चाहते हैं, कैसे ऑन करते हैं सब जानना चाहते हैं, तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं वही बात करने वाला हूँ। दोस्तों आपको पता होगा एंड्रॉयड फ़ोन में दोस्तों Call Forwarding का एक ऑप्शन रहता है, जिससे दोस्तों हम कोई भी कॉल जो आता है हमारे jio phone में हमारे नंबर पर तो उसको कॉल फॉरवर्ड कर सकते हैं दूसरे नंबर पर। दोस्तों ऐसा ही कोई प्रोसेस jio phone में भी रहता है। दोस्तों इसका प्रोसेस मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको सेटिंग ओपन कर लेना है अपने jio phone की, और दोस्तों उसके बाद यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे आना है, थोड़ा स्क्रॉल करना है, और दोस्तों यहाँ पे आपको कॉल सेटिंग एक ऑप्शन दिखेगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे अभी इसमें क्लिक करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा आपको लोडिंग हो रहा होगा, देख सकते हैं, थोड़ा सा वेट करना है। और दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आपको तीसरे नंबर का जो ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों Call Forwarding, देख सकते हैं दोस्तों। बस यहीं से दोस्तों जो हमारी Call Forwarding का जो प्रोसेस है चालू हो जाता है, इसमें हमको दोस्तों क्लिक करना है। और दोस्तों इसमें क्लिक करेंगे तो और बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, तो दोस्तों आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैं बताऊँगा कौन सा ऑप्शन को आपको कब यूज़ करना है। दोस्तों यहाँ पे सब ऑप्शन लोड हो चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, दोस्तों जो पहला ऑप्शन है दोस्तों ऑलवेज फॉरवर्ड। दोस्तों अगर आपका फ़ोन आपके जो नंबर है दोस्तों jio phone के नंबर में अगर कोई भी फ़ोन आता है और वो ऑटोमेटिकली फॉरवर्ड हो जाए दूसरे नंबर पर, दोस्तों आपको ये फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना है। इसमें आपको सेलेक्ट करके यहाँ से दोस्तों एनेबल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको वो नंबर डालना है जिसमें आप फॉरवर्ड करना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी नंबर डाल देना है, मैं यहाँ पे ऐसे एग्जांपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ। और दोस्तों उसको डालने के बाद यहाँ पे सेव कर देना है। दोस्तों जो आपका नंबर है वो सेव हो जाएगा और दोस्तों जो भी आपके jio phone के जियो नंबर में कॉल आएगा वो दोस्तों तो फॉरवर्ड हो गया, यहाँ पे जो आप नंबर लिखेंगे उसमें चले जाएगा। दोस्तों ये हो गई पहला फीचर इसका। अब यहाँ पे दूसरे फीचर की बात करते हैं फॉरवर्ड when busy. दोस्तों अगर जब आपके jio phone में अगर वो जो नंबर में कॉल आता है दोस्तों अगर आप कट कर देते हैं दोस्तों वो जो कॉल है उसके बाद फॉरवर्ड होगा कट करने के बाद। दोस्तों अगर आप ये ऑप्शन ऑन करना चाहते थे तो सेम वही प्रोसेस है, यहाँ से आपको एनेबल करना है और यहाँ पे आपको नंबर डालना है। लेकिन दोस्तों ये तब होगा जब आप अपने जो फ़ोन आएगा जब आपके jio phone में जब आप उसको कट करेंगे तब आपका जो कॉल है वो फॉरवर्ड होगा सेकेंड ऑप्शन में। और दोस्तों यहाँ पे थर्ड ऑप्शन यहाँ पे ये है फॉरवर्ड when unanswered. दोस्तों इसका मतलब यह है कि जब आपके नंबर पे कोई फ़ोन करेगा और दोस्तों अगर आप नहीं उठाते, बाय चांस बिजी रहते हैं और दोस्तों ऑटोमेटिकली जब फ़ोन कट हो जाता है दोस्तों उसके बाद फॉरवर्ड होगा। तो दोस्तों तीसरा ऑप्शन इस तरह से कुछ काम करता है। तो उसको भी दोस्तों सेम प्रोसेस से एनेबल करके यहाँ पे आपको नंबर डायल कर लेना है। बस ये तब फॉरवर्ड होगा जब आप दोस्तों कॉल उठाएंगे नहीं, बिजी रहेंगे तब। और दोस्तों यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है, नीचे में देखेंगे last option forward when unreachable. दोस्तों अगर आपके जियो नंबर में या फिर आपके मोबाइल नंबर में कोई फ़ोन लगाता है और दोस्तों वो अनरीचेबल बताता है दोस्तों तब आपका जो नंबर है फॉरवर्ड हो जाएगा और दोस्तों दूसरे नंबर पे लग जाएगा। दोस्तों ये हुई दोस्तों Call Forwarding से ले, लेने की कोई प्रोसेस। दोस्तों अगर आपको आप कौन सा यहाँ पे सिचुएशन यूज़ करना चाहते हैं दोस्तों वो आप सेलेक्ट करके दोस्तों आप कॉल फॉरवर्ड करवा सकते हैं दोस्तों अपने नंबर का। दोस्तों को जिस तरह से आप कॉल फॉरवर्ड करा सकते हैं। अगर दोस्तों कुछ और जानकारी चाहिए होगी दोस्तों मुझे कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछें। और दोस्तों वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करो, जो बताए दोस्तों वीडियो को जरूर से लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।